poco के F5 डिवाइस के लिए यहाँ पे ईवो एक्स का एक अनदर अपडेट आ चुका है। बट वाइड वे एक्स से याद आया, आपकी एक्स का क्या हाल है? <laughs> कुछ ज़्यादा ही पर्सनल हो गया। चलो इग्नोर मारते हैं और देखते हैं इस लेटेस्ट अपडेट में आपको क्या कुछ देखने को मिलता है, जो कि 10.6 का एक लेटेस्ट अपडेट है। लास्ट टाइम मैंने इसका वीडियो नहीं दिया था क्योंकि नेप बार और कुछ जगहों पे मुझे इशूज देखने को मिले थे, बग देखने को मिले थे, बट इस बार वो चीज़ें सॉल्व हुई है। तो यहाँ पे पूरा डिटेल लेके आ चुका हूँ। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ Subscribe एंड शेयर। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको ईवो एक्स का देखने को मिलता है, एंड्रॉयड 15 वर्जन है, 10.6 5 मैक का सिक्योरिटी पैच है। यहाँ पे आपको कर्नल देखने को मिलता है, हमारा मेंटेनर का नेम बिल्ड एट 17 का है और ये हमारा बिल नंबर वगैरह। बैक की ओर आते हैं तो यहाँ पे आपको सिस्टम के वही सेम ई वाई देखने को मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी स्मूथली यहाँ पे काम करते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती। क्यू एस के अंदर भी मुझे कहीं पे भी ऐसा लैग देखने को नहीं मिला और ये क्यू एस आप सेटिंग से चेंज कर सकते हो, बाय डिफॉल्ट आपको नॉर्मल वाला ही क्यू एस देखने को मिल जाता है। यहाँ पे poco कैमरा दिया गया है, जिसे आप हाइपर कैमरा, लाइका कैमरा जो चाहो कह सकते हो। एक्चुअली में सिस्टम डिफॉल्ट आजकल यही आते हैं, तो यही आपको देखने को मिल रहा है। कॉल रिकॉर्डिंग के लिए बी सी आर दिया गया है ताकि आप कॉल रिकॉर्ड कर पाओ गूगल डायलर के होते हुए भी। डॉल्बी वगैरह यहाँ पे इंप्रूव्ड है, बेटर आपको ऑडियो आउटपुट मिलने वाला है, तो अच्छी बात है। बाकी हम यहाँ पे आते हैं तो आपको देखने को मिल जाता है वही पासवर्ड, सिक्योरिटी, प्राइवेसी वगैरह सिस्टम के अंदर आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन, अपडेटर और साथ सिस्टम डायग्नोसिस और बाकी सेम कॉमन ऑप्शंस वगैरह जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो और ये आपके प्रॉपर काम करते हैं, तो इससे रिलेटेड आपको दिक्कत नहीं आने वाला। बाकी बैक की ओर चलते हैं तो आपको मिलता है बैटरी, जहाँ पे जो पावर प्रोफाइल था उसे रिमूव कर दिया गया है क्योंकि वो स्लो चार्जिंग वाला प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था। क्योंकि इस बार चार्जिंग मुझे रियली में काफ़ी ज़्यादा गुड देखने को मिला है और इसे मैंने कंपेयर भी किया था हमारे poco के एफ सिक्स के साथ, और poco F6 से बेटर यहाँ पे चार्जिंग स्पीड देखने को मिल रहा है पावर वाले टूल को हटा देने के बाद। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, यहाँ पे आप देख पाओगे कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी मिनट में जो फिफ्टी फोर परसेंट चार्ज हुआ है, जो कि मुझे रियली में काफ़ी अच्छा लगा। जबकि पावर प्रोफाइल हमें जो poco F6 में देखने को मिला था और यहाँ पे स्लो चार्जिंग देखने को मिली, और ये चीज़ यहाँ पे नहीं मिली क्योंकि यहाँ पे इंप्रूव्ड हुआ है और ये चीज़ मुझे पसंद आया। बाकी ये प्रोफाइल आपको मिलता ही है जिससे आप परफॉर्मेंस वगैरह को बूस्ट कर सकते हो और कितना ज़्यादा ये डिफरेंट ला के देता है वो भी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे दिखा दूंगा। बाकी बैटरी का जो डायग्नोसिस है वो भी यहाँ पे ऐड हो चुका है, जो कि अच्छी बात है। बाकी यहाँ पे वॉलपेपर स्टाइल वगैरह वाले वही कॉमन से सिमिलर से फीचर्स आपको मिलते हैं, मोड्स मिलने लग गए आजकल कॉमन हो चुका है। साउंड के प्रोफाइल में यहाँ पे क्लियर स्पीकर, चार्जिंग पर ऐप कंट्रोल वगैरह भी आपको मिलता है। नोटिफिकेशन अंडर कूल डाउन के भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। और यह है इसका खुद का कस्टमाइजेशन, जहाँ पे थीम के अंदर आप चाहो तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें बदल सकते हो, कैसा रखना है कैसा नहीं रखना। इसके अंदर वही सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है जो कि आपने पहले भी यूज कर रखा है, तो नो टेंशन। बाकी यहाँ पे बूट एनिमेशन वगैरह की बात करें तो कई सारे ऑप्शन आपको मिलते हैं, जो भी चाहिए वो आप यहाँ पे रखो।
और मज़े से मज़े लो। कि लॉक स्क्रीन की बात करें तो यहाँ पे फेस अनलॉक के अलग अलग स्टाइल आपको देखने को मिल जाते हैं। बाकी विजेट्स वगैरह यहाँ पे प्रॉपर काम करते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे आपको दिखा सकता हूँ, यूज कर रहा हूँ। और यहाँ पे ये देख सकते हो नेप बार वगैरह है जो कि हमारा यहाँ पे काम करता है अच्छे तरीके से, तो इसमें भी दिक्कत नहीं आती। डेफ्ट वॉलपेपर वगैरह आप यूज करना चाहते हो कर सकते हो। यहाँ पे पिक डिस्प्ले आपको ऑप्शन मिल जाता है, बाकी एओडी वगैरह के ऑप्शन मिल जाते हैं, रीपर एनिमेशन वगैरह है, पॉकेट मोड वगैरह के ऑप्शन आपको मिलते हैं। स्टेटस बार के अंदर आपको status bar tuner, clock, network traffic, ongoing process, chip वगैरह, और यहाँ पे आपको WiFi standard, colour icon, microphone and camera का इंडक्टर और बाकी यहाँ पे स्क्रीन प्रोजेक्ट का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे क्यूएस सेटिंग के अंदर आपको ब्राइटनेस स्लाइडर वगैरह, ऑटो ब्राइटनेस के ऑप्शन, यहाँ पे हेडर इमेज वगैरह जो कि आप सेट कर सकते हो, जो कि आपको टॉप पे देखने को मिल जाएगा। अगर मैं यहाँ पे चाहता हूँ तो यहाँ पे इस तरीके से आपको ऑप्शंस मिलते हैं, कई सारे ऑप्शन दिए गए हैं, जहाँ पे जो भी ऑप्शन आपको अच्छा लगता है वो आप सिंपल सेलेक्ट कर लो और उसके बाद आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। तो ऐसे तो मुझे कुछ खास ज़्यादा पसंद नहीं आते, लेकिन हाँ आप चाहो तो रख सकते हो, अपनी अपनी पसंद होती है। अनदर यहाँ पे क्यूएस के क्लॉक वगैरह आप बदल सकते हो, बैटरी स्टाइल्स वगैरह यहाँ पे दिए गए हैं, काफ़ी ज़्यादा क्यूएस का स्टाइल भी दिया गया है। यहाँ पे रो एंड कॉलम मैनेज कर सकते हो। यहाँ पे क्यूएस का आपको जो लॉक करने का ऑप्शन मिलता है ताकि लॉक स्क्रीन पे आप एक्सेस ना कर पाओ। नोटिफिकेशन के अंदर आपको कॉम्पैक्ट का ऑप्शन मिल जाता है, लाइट का, किल का ऑप्शन भी मिलता है। पावर मेनू पे आपको वही सारे कॉमन से ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। मिसलेनियस के अंदर यहाँ पे कुछ स्पूफ वाले फीचर्स दिए गए हैं जो कि ये सारे प्रॉपर काम करते हैं, कोई दिक्कत नहीं आता, तो ये सारी चीज़ें आप यूज में ला सकते हो। यहाँ पे फाइल ट्रांसफर का फिर से ऑप्शन देखने का आपको मिल जाता है, high developer status, no storage restrictions वगैरह। यहाँ पे unlimited screen recording, hide capture status वगैरह, आपको इग्नोर विंडो सिक्योर फ्लैग भी मिलता है। मिसलेनियस के अंदर तो ये चीज़ें मैंने आपको बताई, देखिए चीज़ें देखने को मिलती है। बाकी अबाउट सेशन है। और हाँ, नेप बार का लास्ट टाइम एक प्रॉब्लम था कि वो है जो अपने जो हाइट को अरेंज नहीं कर पा रहा था लास्ट टाइम का, लेकिन वो चीज़ यहाँ पे मुझे फिक्स देखने को मिला, जो कि आप यहाँ से इसे अपने हिसाब से बढ़ा घटा सकते हो। जैसे देखो टॉप पे जा चुका है और यहाँ से आप फिर इसे बॉटम पे रख सकते हो, तो जैसा आपको चाहिए वैसे यहाँ पे आप अपने क्यू एस यानी नेप बार वगैरह को, नॉट क्यू एस को अरेंज कर सकते हो। साथ साथ यहाँ पे एक चीज़ और प्रॉब्लम देखने को मिला था, वो है वॉलपेपर से रिलेटेड, कि वॉलपेपर है ना जो कि आपका है जो यहाँ पे काम नहीं करता था। किधर गया भाई हमारा ऑप्शन वॉलपेपर का, वो आपको मिलता है थीम के अंदर, वॉलपेपर के अंदर, जो कि यहाँ पे नॉर्मली सम टाइम ये आपका है जो अप्लाई ही नहीं कर पाता था, डेफ्ट वगैरह ऑटो सिस्टम रीस्टार्ट नहीं होता था, जैसे कभी यहाँ पे हुआ है। तो ये काम कर रहा है अच्छे तरीके से, तो ये भी चीज़ें यहाँ पे इंप्रूव हुई है, जो कि मुझे अच्छा लगा है, क्योंकि लास्ट टाइम हमें मैनुअल करना पड़ता था तब जाके ये चीज़ें ठीक होती थी, तो ये चीज़ सही है, एक्यूरेट है। और टच रिस्पॉन्स वगैरह भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सही देखने को मिलता है, तो टच से रिलेटेड आपको ज़्यादा से भी दिक्कत है जो नहीं आती, तो ये चीज़ अच्छी बात है। रही बात बाकी अदर परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट की क्या कुछ कैसे देखने को मिलता है, तो आते हैं अपने गैलरी के ऊपर, जहाँ पे सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे कलेक्ट कर रखी है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अबाउट में आपको डिटेल मैंने शो कर ही दिया है, नेप बार हमारा ठीक हो ही चुका है, क्यू एस मैंने यहाँ पे बदला है।
बाकी यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये है हमारा नॉर्मल अनटू टू टेस्ट, जो कि रिजल्ट यहाँ पे डाउन है इस डिवाइस के हिसाब से, और डाउन है नॉर्मल टेस्टिंग पे, यानी आपको परफॉर्मेंस कम मिल रहा है तो बैटरी आपको बेटर मिलेगा नॉर्मल यूजेज पे। और जब आपको परफॉर्मेंस चाहिए आप पावर प्रोफाइल का यूज करो और परफॉर्मेंस को बूस्ट कर लो, जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। और टेम्परेचर भी ज़्यादा गेन नहीं हुआ है, ओनली फोर्टी थ्री गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है कि यहाँ पे हीटिंग कंट्रोल में है। साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा किधर गया, हमारा गीक बेंच नॉर्मल टेस्टिंग पे कुछ इस तरीके से है। यहाँ पे स्कोर डाउन है, बट जैसे मैं प्रोफाइल का यूज करता हूँ, परफॉर्मेंस बूस्ट करता हूँ, यहाँ पे इंप्रूवमेंट देखने को मिलता है और ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। अनदर यहाँ पे आप देखो सीपीयू टोटल के रिजल्ट जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, उतने ज़्यादा अच्छे आपको देखने को नहीं मिलते, नॉर्मल टेस्टिंग के है और ये भी। उसके बाद यहाँ पे जब मैं दोबारा प्रोफाइल का यूज करता हूँ तो यहाँ पे इंप्रूवमेंट दिखाई देता है, जो कि तीन लाख सत्तानवे हज़ार मैक्स और मिनिमम यहाँ पे दो लाख इक्यानवे हज़ार है। लास्ट में हल्का फुल्का टोटल किया है, बट काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट दिखाई देता है। यहीं पे आप थोड़ा सा हीटिंग कंट्रोल कर लेते हो, जैसे कि कूलर वगैरह चालू करते हो या फैन है, एसी वगैरह है, तो यहाँ पे और भी ज़्यादा बेटर रिजल्ट आपको देखने को मिल जाता है। क्योंकि नॉर्मल टेस्टिंग पे कुछ इस तरीके से आया था, जहाँ पे फ़ैन वैन वगैरह सब कुछ यहाँ पे बंद था, लेकिन जैसे ही फ़ैन सिर्फ चालू होता है तो इस तरीके से रिजल्ट आता है। आप कूलर या फिर बाकी चीज़ें ऑन करते हो तो और भी ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। साथ साथ यहाँ पे डिवाइस आपका सर्टिफाइड मिलता है, बैंकिंग ऐप में आपको दिक्कत नहीं आती, तो इससे रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं है। और बूट लोडर यहाँ पे अनलॉक वाला जो स्पूफ है वो भी ऐड किया गया है, तो कुछ एप्लीकेशन जो कि काम नहीं करते हैं बूट लोडर अनलॉक होने के बाद, तो वो चीज़ें भी यहाँ पे आपकी सॉल्व हो जाती है। तो ये भी चीज़ मुझे यहाँ पे काफ़ी सही लगा। बैटरी ड्रॉप की बात करें तो यहाँ पे 26 के बाद मॉर्निंग में आता है 20, जो कि ये मुझे थोड़ा सा ज़्यादा लगा है इस रूम में इस बार, जो कि 5% के आसपास का बैटरी ड्रॉप है, फाइव सिक्स परसेंट। अभी एट आवर्स थर्टी सेवन मिनट में, जो कि नॉर्मली यहाँ पे 2-3% का ही होना चाहिए, बट यहाँ पे फाइव टू सिक्स परसेंट का है। तो ये चीज़ मुझे थोड़ा सा ज़्यादा लगा है, जो कि मैं भी आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े या फिर आप चेक कर लेना और मुझे बताना है कैसा आपको देखने को मिला है। बाकी यहाँ पे बाकी अगर टेस्ट रिजल्ट की बात करें तो सब कुछ तो मैंने यहाँ पे शो कर ही दिया है, जो कि हमारा प्रॉपर काम करता है। वहीं पे चेंज लॉग वगैरह की बात करें तो यहाँ पे अगर आप रूट करना चाहते हो तो के एस यू नेक्स्ट का यूज कर सकते हो। और यहाँ पे जो कि स्टीरियो मीटर वॉल्यूम है उसे थोड़ा सा इंक्रीज कर दिया गया है, तो इसमें आपको दिक्कत नहीं आने वाली। और ये देख सकते हो यहाँ पे पावर टूल को रिमूव किया गया है क्योंकि स्लो चार्जिंग का प्रॉब्लम कर रहा था, और ये सेम चीज़ें मुझे यहाँ पे एफ में भी नोटिस हुई है। साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा जो क्लॉक का पैडिंग वगैरह एनिमेशन वगैरह का प्रॉब्लम था वो फिक्स हो चुका है। एफ डब्ल्यू यहाँ पे रिमूव कर दिया गया है, तो अगर आप इस रोम को फ्लैश करते हो तो अपने सपोर्टेड रीजन का लेटेस्ट वाला एफ डब्ल्यू फ्लैश करना और ऑरेंज फॉक्स का ही यूज करना। मैं लास्ट में इंस्टॉलेशन ऐड कर दूंगा, लेकिन आपको क्या लगेगा एफ डब्ल्यू अपने रीजन का, उसके बाद है जो रोम को फ्लैश करना है, एफ डब्ल्यू को फ्लैश करना है और फॉर्मेट एंड रिबूट कर लेना है। वहीं पे हम बात करें बाकी चेंज लॉग वगैरह की, जैसे कि डिवाइस चेंज लॉग या बाकी, तो यहाँ पे आप देख सकते हो वही चेंज लॉग है जो कि मैंने अभी आपको दिखाया है। और ऊपर का चेंज लॉग यहाँ पे आप वीडियो को रोक के देख सकते हो, वही चीज़ है। ऑरेंज फॉक्स का यूज करना है, एफ डब्ल्यू आपको डालना है लेटेस्ट वाला, डर्टी फ्लैश करते हो तो मे भी इशू आ सकता है, तो अपना समझ लेना। और यहाँ पे आर सी एस काम कर रहा है, साथ साथ प्ले स्टोर वगैरह है जो फिक्स किया गया है, poco का कैमरा ऐड किया गया है, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। तो I hope कि मैंने आपको सारा डिटेल दे दिया है, आपको पसंद आया होगा ये रोम, क्योंकि मेरे तरफ से रिकमेंडेड होने वाला है। बस एक चीज़ की दिक्कत लगी वो है स्टैंड बाय ड्रेन की, जो कि मुझे यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिला है।
अब रही बात यहाँ पे इंस्टॉल कैसे करना है तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ, देख लो, समझ लो और फॉलो कर लेना। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर भी कर देना। फ़ोन के ऑफ होते ही power button and volume down को लॉन्ग प्रेस करना है, जिससे आपका फ़ोन फास्टबूट लोगो शो कर देगा। अब आपको अपने फ़ोन को पीसी से कनेक्ट करना है, सारे इंपॉर्टेंट फाइलें रिक्वायर्ड जो भी है उसे आपको प्लेटफॉर्म टूल के अंदर मूव कर लेना है और सीएमडी कमांड को ओपन करना है। सीएमडी कमांड जैसे ही ओपन होता है आपको या तो पहले ड्राइवर चेक करने के लिए कमांड रन कर देना है या फिर direct T dollar P orange fox installation का जो भी आपका सपोर्टेड कमांड है वो आपको टाइप करना है और अपना T dollar P orange fox का इमेज फाइल को ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है और फ्लैश कर देना है। जो भी रिक्वायर्ड रिकवरी रहेगा वही यूज करना है। उसके बाद कमांड डालना है रिबूट टू रिकवरी का, जिससे आपका फ़ोन रिबूट कर जाएगा रिकवरी के अंदर। और अब रिकवरी से आपको ब्राउज करना है क्या, आपकी सपोर्टेड फाइल को वन बाय वन करके सेलेक्ट करते जाओ, फ्लैश करते जाओ। और मे बी अगर फ्लैशिंग के दौरान कोई भी एरर आता है तो ऐसे में रिबूट टू रिकवरी करो और रोम को फिर से रीफ्लैश कर लो। और रिबूट टू रिकवरी के टाइम पे मे बी आपका है जो टी डॉलर पी या ऑरेंज फॉक्स रिप्लेस होकर डिफरेंट रिकवरी शो कर सकता है। तो वैसे कंडीशन में आप क्या कर सकते हो कि उस रोम को नए रिकवरी के साथ दोबारा रिफ्लैश कर दो। अगर रिफ्लैश प्रॉपर हो चुका है तो आप डायरेक्ट फॉर्मेट करके रिबूट कर लो, आपका जो भी ओएस है वो बूट कर जाएगा विदाउट किसी इशूज के। और ये जो स्टेप मैंने आपको बताया है ये सेम फॉलो कर सकते हो आप अपने hyperos को फ्लैश करने के लिए, AOSP वाले किसी भी रोम को फ्लैश करने के लिए, सेम चीज़ें यहाँ पे होगी। बस आपको ध्यान रखना है कि जो भी फ्लैश कर रहे हो वो प्रॉपर फ्लैश हो जाए, कोई भी एरर ना आए। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, tata, bye bye.